आज एक नए टॉपिक के साथ जो है मैं वीडियो बना रहा हूँ। ये class 10th का chapter no. 12 है, Electricity, और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और बहुत सारे क्वेश्चंस जो है इस चैप्टर से पूछे जाते हैं। ख़ास तौर से इस चैप्टर से न्यूमेरिकली क्वेश्चंस आते हैं, मतलब ये एक ऐसा चैप्टर है जिसमें से numericals ज़्यादा पूछे जाते हैं। उसके बाद थ्योरी पार्ट भी काफ़ी अच्छा है, तो सबसे पहले अगर आप थ्योरी समझ जाएंगे तो फिर न्यूमेरिकल करना जो है आसान हो जाएगा। तो मैं आपको इस चैप्टर में जो है numericals जो है वो अलग से कराऊंगा, उसके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा मैं, ताकि जो है पूरा डेडिकेशन हमारा न्यूमेरिकल पर रहे। बाकी साथ साथ में यहाँ पर जो छोटे छोटे numericals आएंगे उनको भी मैं साथ में सॉल्व कराता हुआ चलूँगा। तो यहाँ पर इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि Electricity क्या होता है। Electricity एक टाइप की एनर्जी है जिसकी वजह से जो है हमारे बहुत सारे मशीन जो है वो वर्क करते हैं और हमने उनको इलेक्ट्रिक डिपेंडेंट बना दिया है। दूसरा कि जो भी Electricity होती है वो सीधा किसी भी मशीन को ऑपरेट करवा सकती है, उसमें ज़्यादा हमें कोई अलग से वर्क करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आपको Electricity के बारे में जानना है कि Electricity की खोज कैसे हुई और इसको कब बनाया गया, किसने बनाया, तो इसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, आप उस वीडियो को जाके देख सकते हो। अब देखो, जो Electricity होती है ये सीधा डिपेंडेंट होता है चार्जेस पे, यानी कहीं पर भी अगर चार्ज फ्लो करता है तो इसका मतलब है कि वहाँ पे Electricity होगी। तो हम इस, इस, इसको स्टार्ट करते हैं इसी चीज़ से कि इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है। देखो, इलेक्ट्रिक करंट क्या होता है, फ्लो ऑफ चार्ज, यानी कहीं पर भी अगर चार्ज फ्लो कर जाता है तो हम उसको नाम जो है देते हैं इलेक्ट्रिक करंट, या उसको इलेक्ट्रिक करंट के नाम से जाना जाता है। सर्किट क्या होता है, सर्किट के बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। किसी इलेक्ट्रिक सर्किट में अगर चार्ज फ्लो करता है तो उसको करंट हम कह, कहते हैं। दूसरा कि कोई भी ऑब्जेक्ट होता है, उस वो ऑब्जेक्ट होता है, उस ऑब्जेक्ट के अंदर एटम्स होते हैं। अब वो जो एटम्स हैं उन एटम्स के अंदर न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के बाहर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो अगर हम इन एटम्स को एक दूसरे में रब करते हैं तो रब करने से क्या होता है कि वहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स उसके सरफेस पर आ जाते हैं और सरफेस पर आने की वजह से वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, मतलब अट्रैक्शन या रिपल्शन दोनों फोर्स जो है वो जनरेट करते हैं। अगर प्लस वाले चार्ज होंगे और अलग से प्लस वाले चार्ज होंगे तो ये दोनों ही आपस में एक दूसरे को रिपेल करेंगे, मतलब एक दूसरे से दूर चले जाएंगे। सेम नेगेटिव चार्जेस के साथ भी ऐसा ही होगा, लेकिन अगर इन दोनों को देखोगे तो ये आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। अब इलेक्ट्रिक चार्ज, इलेक्ट्रिक चार्ज मैंने आपको बताया, ठीक है, उसको एक डेफिनेशन के तौर पे भी हम लिख सकते हैं कि ये एक फिजिकल प्रॉपर्टी होती है नेचर में किसी भी सब्सटेंस की, जिसकी वजह से कोई फोर्स एक्सपीरियंस करता है कोई अनदर सब्सटेंस। जैसे एग्जांपल ये कैप है और ये पेन है, अगर इनको मैं कहीं पर रब करता हूँ तो ये इसको अट्रैक्ट करेगा। दूसरा, पेपर के छोटे-छोटे टुकड़े और कॉम्ब, अगर उस कॉम्ब को जो है आप, आप कहीं पर रब करते हो सिल्क क्लॉथ पे या कॉटन क्लॉथ पे, तो उससे क्या होगा कि जो उसके चार्जेस होंगे वो सरफेस पर आ जाएंगे और जब आप पीस ऑफ पेपर के पास उसको लेकर जाओगे तो वो उसको अट्रैक्ट करेगा।
नेक्स्ट है कि जो चार्जेस होते हैं ये दो टाइप के होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज कहीं पर पाए, और ये देखो दोनों इंडिपेंडेंटली है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जहाँ पर पॉजिटिव चार्ज होगा वहाँ पर नेगेटिव चार्ज होना ज़रूरी है, ऐसा कुछ नहीं है, ये दोनों अलग-अलग चार्जेस मिल सकते हैं हमें। उसके बाद चार्जेस का ऐसा यूनिट क्या होता है, चार्ज का ऐसा यूनिट होता है कूलाम्ब, और इसको हम दिखाते हैं सी से, बड़े जो कैपिटल सी से कूलाम्ब को शो किया जाता है। अब बात आती है कि जो कूलाम्ब होता है, ठीक है, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इन इलेक्ट्रॉन्स पे कितना कूलाम्ब चार्ज होता है, तो एक इलेक्ट्रॉन पे minus one point six into ten की power minus nineteen coulomb charge पाया जाता है, और अगर प्रोटॉन पे देखा जाए तो plus one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम्ब चार्ज होता है। आगे देखते हैं चैप्टर में कि जो इलेक्ट्रिक चार्जेस होती हैं इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। प्रॉपर्टीज़ का मतलब इनके गुण कैसे होते हैं, क्या गुणधर्म होता है इनके, किस तरह से ये बिहेव करते हैं, इसको हम यहाँ पर देख रहे हैं। तो देखो लाइक चार्जेस, लाइक चार्जेस का मतलब एक जैसे चार्ज। तो अगर कहीं पर एक जैसे चार्जेस होंगे, जैसे मैंने आपको अभी आपको बताया था थोड़ी देर पहले कि पॉजिटिव पॉजिटिव ये लाइक चार्जेस कहलाएंगे, नेगेटिव नेगेटिव ये लाइक चार्जेस कहलाएंगे, तो ये एक दूसरे को रिपेल करेंगे। लेकिन अगर ये अनलाइक होंगे तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। दूसरा नेचर होता है कि जो इलेक्ट्रिक चार्जेस होते हैं वो एल्जेब्रिकली ऐड होते जाते हैं, मतलब जो चार्जेस होंगे वो एक के बाद एक के बाद एक के बाद वो ऐड होते जाएंगे। तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक चार्ज जो होता है वो कंजर्व होता है, ठीक है। नेक्स्ट जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है वो क्वांटाइज्ड होता है। क्वांटाइज्ड का मतलब ये बंडल्स में रहते हैं, ठीक है, बंच ऑफ पैकेट्स के फॉर्म में जो है ये फ्लो करते हैं। इसके लिए फॉर्मूला है Q बराबर एन ई। Q का मतलब हो गया चार्ज, N का मतलब हो गया नंबर ऑफ चार्जेस, ठीक है, और E का मतलब होता है चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, यानी उस इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज है, ठीक है। इसके लिए फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, इसी फॉर्मूले को कुछ इस तरीके से भी हम लिख सकते हैं अगर हमें नंबर ऑफ चार्जेस कैलकुलेट करने हो तो आप यहाँ पर जो चार्ज है उसको चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन से डिवाइड कर दोगे तो नंबर ऑफ चार्जेस आपको पता चल जाएंगे। अब हमें ये देखना है कि एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, तो एक इलेक्ट्रॉन पे one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम्ब चार्ज पाया जाता है। अब अगर यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे हैं, ठीक है, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि एक कूलाम्ब चार्ज कहीं पर फ्लो कर रहा है, तो अगर एक कूलाम्ब चार्ज कहीं पर फ्लो करेगा तो उसमें 6.25 इंटू टेन की पावर 18 इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेंगे। कहीं पर अगर वन कूलाम्ब चार्ज फ्लो करता है तो वहाँ पर 6.25 इंटू टेन की पावर 18 इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना। और इस सभी इलेक्ट्रॉन्स में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स यहाँ फ्लो कर रहे हैं एक कूलाम्ब चार्ज में, उन हर एक इलेक्ट्रॉन्स के पास 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम्ब चार्ज होगा हर एक इलेक्ट्रॉन पे, ये जितने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर हैं।
मान लो एग्जांपल कि दस इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं तो उन दस में से हर एक इलेक्ट्रॉन पे इतना चार्ज था, कुछ ऐसा मैंने बताया यहाँ पर। अब आगे चलते हैं, एक नया टॉपिक है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में क्या होता है कि किसी एक चार्ज को उठा के अगर हम किसी दूसरे चार्ज के पास ले जाते हैं और ऐसा करने में जो भी वर्क डन हम वहाँ पे करते हैं उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो वही मैंने यहाँ पर लिखा है कि द स्पेस और region around a charged body within which its influence can be felt by another charge, यानी इसकी वजह से वो एक फोर्स एक्सपीरियंस यहाँ पर कर रहा होगा, एक इन्फ्लुएंस जो है वो एक्सपीरियंस कर रहा होगा। तो इसको हम पोटेंशियल डिफरेंस के नाम से जानते हैं और जिसको अलेक्जेंड्रो वोल्टा ने हमें बताया था, और इसीलिए इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का ऐसा यूनिट भी हमने वोल्ट रखा है, ठीक है, वो वोल्टा की वजह से, क्योंकि वोल्ट, अलेक्जेंड्रो वोल्टा ने इसके बारे में बताया था। इसकी डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन जो मैंने बताया आप उसको एज अ डेफिनेशन के फॉर्म में लिख सकते हो। P D, P D for potential difference at a point in electric field. अभी इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब क्या होता है, जैसे ये चार्ज है तो इस चार्ज के अपने आसपास कुछ फील्ड लाइंस होती हैं जो दूसरे चार्जेस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगी या फिर रिपेल करेंगी। तो इनका एक पर्टिकुलर फील्ड, फील्ड का मतलब एक एरिया होता है जहाँ पर इनका जो एनर्जी है वो वहाँ तक बरकरार रहता है। अगर उस फील्ड में कोई भी चार्ज आएगा तो उसकी तरफ वो अट्रैक्ट हो जाता है, तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं electric field. Is defined as the work done in moving a unit positive charge from infinity. Infinity का मतलब किसी अनंत दूरी से, बहुत दूर है, वहाँ से किसी चार्ज को कैरी करके हम यहाँ तक ले जाते हैं, तो ये एक फोर्स इन्फ्लुएंस करता है जिसको हम पोटेंशियल डिफरेंस के नाम से जानते हैं। इसका जो फॉर्मूला है वो है V बराबर W अपॉन Q। तो V का मतलब हो गया पोटेंशियल डिफरेंस, W का मतलब हो गया वर्क डन और Q का मतलब हो गया चार्ज। अब आपको अगर सिर्फ फॉर्मूला याद है और ये चीज़ नहीं याद है, इसको आप नहीं लिख पाओगे, तो सीधा आप इस फॉर्मूले को लिख के इसी फॉर्मूले को यहाँ डिफाइन कर देना। कैसे लिखोगे कि potential difference is defined as the ratio of work done and charge, ठीक है। उसके बाद इसका ऐसा यूनिट क्या है, वोल्ट। इसका ऐसा यूनिट जो होता है वो वोल्ट है, पोटेंशियल डिफरेंस, और उसको भी हम दिखाते हैं वी से। इसको किसने डिस्कवर किया था, अलेक्जेंड्रो वोल्टा ने। एक और क्वेश्चन की आपसे पूछा जाए कि वन वोल्ट क्या होता है, डिफाइन वन वोल्ट, तो आप इस फॉर्मूले को कुछ इस तरीके से लिख दोगे, वन वी बराबर वन जूल अपॉन वन कुलाम, क्योंकि वर्क डन का ऐसा यूनिट होता है जूल और चार्ज का ऐसा यूनिट होता है कुलाम। तो one volt is defined as the ratio of one joule work done in a coulomb of charge या यूनिट कुलाम ऑफ चार्ज, ठीक है। तो यहाँ पर एक डिफाइन जो है या वन वोल्ट को हम डिफाइन कर देते हैं इस तरीके से। दूसरा एक नोट करने की चीज़ है कि जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो स्केलर क्वांटिटी होता है, मतलब इसके पास कोई भी डायरेक्शन नहीं होता फ्लो करने का।
अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं, कुछ स्मॉलर यूनिट्स की इसमें बात कर लेते हैं। कुछ स्मॉलर यूनिट्स होती हैं, ये भी पूछा जाता है। तो smaller units of electric potential, जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है इनकी स्मॉलर यूनिट्स क्या होती हैं। तो स्मॉलर जैसे वन मिली वोल्ट, इसको दिखाते हैं स्मॉल एम और कैपिटल वी से। तो वन मिली वोल्ट का मतलब माइनस तीन वोल्ट। अब देखो माइनस तीन, टेन की पावर माइनस थ्री का मतलब होता है मिली। नेक्स्ट है माइक्रो की बात करेंगे, वन माइक्रोवोल्ट। अब माइक्रोवोल्ट को ये म्यू और वी से शो किया जाता है और इस, ये होता है टेन की पावर माइनस सिक्स वोल्ट। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं इस चैप्टर में कि अगर लार्ज यूनिट्स की बात करें इसी में तो किलो वोल्ट आएगा, मेगा वोल्ट आएगा, तो ये स्मॉलर यूनिट्स हो गए और ये larger units, larger units of electric potential. तो जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के लार्जर यूनिट्स हैं वो हैं केवी, वन किलो वोल्ट, तो इसको हम दिखाते हैं के और वी से, जो कि होता है टेन की पावर थ्री, यहाँ माइनस थ्री, यहाँ पर थ्री। और फिर एक आता है मेगा वोल्ट, वन मेगा वोल्ट, इसको हम दिखाते हैं एम वी से और इसको लिखते हैं टेन की पावर सिक्स वोल्ट। तो हमने देखा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है और उसके बारे में यहाँ काफ़ी चीज़ें हमने डीपली में पढ़ा। और उसके बाद जो इसी के साथ जो मैंने एक और टॉपिक लिखा था जिसको हम बोलेंगे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। तो अगला है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस। तो आइए जानते हैं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है। देखो <clears throat> इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस में मतलब दो चार्जेस को सेपरेट करके जो हमने डिफरेंस क्रिएट किया उसी को हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस भी कहते हैं। ठीक है, जैसे किसी बैटरी में आपने देखा होगा कि उसमें एक टर्मिनल होता है पॉजिटिव और दूसरा टर्मिनल होता है नेगेटिव। तो इसकी डेफिनेशन से ही हम लोग स्टार्ट करते हैं। इसकी डेफिनेशन मैं लिख देता हूँ कि electric potential difference between two points. अब वो पॉइंट्स कुछ भी हो सकते हैं, मान लो पॉइंट्स ए और बी ले लो, पॉइंट्स ए एंड बी, जैसे मैंने आपको बताया प्लस और माइनस के बीच में जो डिफरेंस है उसको पॉइंट ए या पॉइंट बी हम कह सकते हैं। Is defined as the work done per unit charge in moving a unit positive charge from point B to point A. अब देखो ये पॉइंट पॉइंट क्या मैं बोल रहा हूँ, अब आप यहाँ पर एक डायग्राम छोटा सा मैं बना देता हूँ, ठीक है। इस डायग्राम से आपको और अच्छे से बातें समझ में आ जाएंगी। देखो यहाँ पर एक डायग्राम से मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पर ये टैंक है, इस टैंक में मैंने वाटर फिल किया हुआ है, ठीक है। इस वाटर का लेवल मैं पहले सेट कर देता हूँ। ये वाटर है और यहाँ पर कुछ लेवल इस तरीके से है, ठीक है। और ये हमारा वॉल्व है। वॉल्व से मतलब हम इसको बंद कर सकते हैं और खोल सकते हैं पानी को, जो भी यहाँ पानी भरा हुआ है। और जो फ्लो ऑफ वाटर है वो कुछ इस, इस तरीके यहाँ पे है। तो एक वाटर के डायग्राम से यहाँ पर दिखाया, इसीलिए यहाँ पर पॉइंट ए और पॉइंट बी डेफिनेशन भी मैंने लिख रखा है कि यहाँ पर जो भी पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा, पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब आप देखो कि पानी इधर कम है तो वाटर इस तरफ फ्लो करेगा ताकि पानी दोनों तरफ बराबर हो जाए। सेम बैटरीज में भी होता है। अगर कोई भी बैटरी होती है, बैटरी के अंदर टर्मिनल्स होते हैं, एक नेगेटिव टर्मिनल और एक पॉजिटिव टर्मिनल, ठीक है। तो जो डायरेक्शन होता है चार्जेस के फ्लो होने का और करंट के फ्लो होने का, तो करंट जो है हमेशा फ्लो करता है पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ, ये बात आप ध्यान रखना। तो आप लिख दोगे current always flows from positive to negative terminals, terminal, यानी जो करंट होता है वो हमेशा प्लस से माइनस की तरफ फ्लो होता है। तो एक टाइम तक, क्योंकि जो ड्राई सेल्स होती हैं, ये बैटरीज होती हैं, इनके अंदर क्या होता है, केमिकल रिएक्शन होता है। उन केमिकल रिएक्शन की वजह से जो इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, ठीक है, वो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होते हैं और उस फ्लो ऑफ मूवमेंट की वजह से electric charge, electric current generate होता है। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कहीं पर भी इलेक्ट्रिक करंट अगर आपको मिल रहा है, इसका मतलब क्या है कि वहाँ पर चार्जेस फ्लो हो रहे हैं। तो जो भी चार्जेस फ्लो होते हैं वो हमेशा पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जा रहे हैं, यानी पॉजिटिव पे क्या है, हाई अमाउंट में चार्जेस हैं, नेगेटिव टर्मिनल पे क्या है, लो अमाउंट में है। तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर फ्लो करता है, ठीक है, करंट फ्लो करता है। लेकिन जो चार्जेस होते हैं वो अब आपको देखना है, यहाँ पे एक चीज़ और बता रहा हूँ नोट करके कि जो चार्जेस होते हैं यानी इलेक्ट्रॉन्स, वो हमेशा फ्लो करते हैं नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। तो इलेक्ट्रिक करंट कैसे फ्लो करता है, प्लस से माइनस की तरफ, और इलेक्ट्रॉन्स कैसे फ्लो करते हैं, माइनस नेगेटिव टू पॉजिटिव। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, electrons always moves from negative to positive terminal, positive terminals, ठीक, टर्मिनल सॉरी। तो जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ फ्लो करते हैं। इसका मतलब कि ये जो नेगेटिव वाला जो टर्मिनल है यहाँ पे बहुत सारे चार्जेस हैं और वो इस तरफ फ्लो करता जा रहा है। तो जब वो इस तरफ शिफ्ट हो रहा है, चार्ज सारा का सारा जो चार्ज शिफ्ट हो रहा है इधर, और यहाँ पर इसके उल्टे डायरेक्शन में क्या हो रहा है, करंट फ्लो होता है, ठीक है। तो जो करंट की डायरेक्शन होती है वो प्लस से माइनस की तरफ होती है, और जो इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन होती है वो नेगेटिव से यानी माइनस से प्लस की तरफ होता है। तो इन्हीं के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस हम जनरेट कर देते हैं उसी को हम लोग यहाँ पर शो करते हैं वोल्ट से, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो अगेन जो फॉर्मूला होता है वो यही फॉर्मूला है जो मैंने वहाँ पर लिखा हुआ था, वही पोटेंशियल डिफरेंस वाला कि वर्क डन अपॉन चार्ज, ठीक है। ये सेम फॉर्मूला है, इसके लिए भी कोई फॉर्मूला में बदलाव नहीं है, तो इसको डब्लू अपॉन हम क्यू लिख देते हैं, ठीक है। ये सेम फॉर्मूला आप लोग ध्यान रखना, इसी फॉर्मूले पे न्यूमेरिकल होगा। ये इस चैप्टर का दूसरा फॉर्मूला है, ये मैं आपको बता दूं, ये इस चैप्टर का दूसरा फॉर्मूला है और इसी फॉर्मूले पे जो है हमें क्वेश्चन करना है। अब इसमें कई, कई सारी चीज़ें हम लोग मेजर भी करेंगे और यहाँ पर भी जो यूनिट्स होती हैं, मतलब पोटेंशियल डिफरेंस की जो यूनिट है वो भी वोल्ट ही, उसको मतलब पोटेंशियल डिफरेंस भी जो हम वोल्ट में ही नापते हैं और ऐसा यूनिट होता है इसका वोल्ट, और उस वोल्ट को हम दिखाते हैं कैपिटल वी से। अब यहाँ पर एक चीज़ और मैं लिख देता हूँ, ये हो गया वर्क, और जो चार्ज है, चार्ज को हम लिख सकते हैं करंट इनटू टाइम, ये इसका फॉर्मूला होता है, क्योंकि ये बात मैंने आपको बताया था, याद करो। Q, एक फॉर्मूला और मैं लिख देता हूँ, Q equal to I T, ये ये फॉर्मूला है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है, Q equal to I T, current into time. तो W बराबर सॉरी V बराबर W अपॉन और Q की जगह I T, तो ये फॉर्मूला बन गया। अगर आपको न्यूमेरिकल पूछा जाता है और उसमें आपको करंट दिया हो, टाइम दिया हो, वर्क डन दिया हो, तो आप वोल्टेज कैलकुलेट यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया कुछ करंट के बारे में, मैंने मतलब Electricity के बारे में मैंने आपको बता दिया, चार्ज के बारे में मैंने आपको बता दिया। अब देखो, जैसे एक छोटा सा मैं सर्किट बनाता हूँ यहाँ पे समझाने के लिए, ठीक है। यहाँ पर सपोज करो, अब ये कुछ सिंबल्स हैं, मैं इसको आपको अलग से बता दूंगा। ये बैटरी है, ये की है और ये इलेक्ट्रिक बल्ब है, ठीक है। और यहाँ पर कुछ इन करंट्स को मेज़र करने के लिए डिवाइसेस लगे हुए हैं। तो यहाँ पर जो टर्मिनल्स है ये प्लस कहलाता है, इसको माइनस कहते हैं, और ये जो स्विच है ये इस समय ऑन है। तो जो करंट फ्लो करेगा इस तरीके से करेगा, तो करंट को हम दिखाते हैं कैपिटल I से, ठीक है। तो आई का मतलब क्या हो गया, इलेक्ट्रिक करंट। ये टर्म्स हैं इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है। तो ये करंट जो है वो इस तरह से फ्लो करेगा और यहाँ पे इलेक्ट्रिक बल्ब जो है वो ग्लो कर जाएगा और यहाँ पर करंट यहाँ आ जाता है। उससे इसके बाद जो चार्जेस होते हैं वो नेगेटिव टू पॉजिटिव की तरफ फ्लो करते हैं, ठीक है ना। और टी का मतलब यहाँ पर टाइम है। तो आप इन चीज़ों का थोड़ा थोड़ा ध्यान रखना। उसके बाद कुछ मेजरिंग डिवाइसेस हैं जो इनको मेजर करती हैं। तो करंट को मेजर करने के लिए और पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए मेजरिंग डिवाइसेस हैं। तो करंट को मेजर करें करने के लिए डिवाइस काम आता है एमीटर, ठीक है। और पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करने के लिए काम आता है वोल्ट मीटर, ठीक है। जो करंट को मेजर करने के लिए काम आता है वो एमीटर, और जिसको मेजर करने के लिए काम आता है वो है वोल्ट मीटर। उसके बाद जो एमीटर होता है, ठीक है, इसको कनेक्ट करते हैं connected always in series. अब सीरीज और पैरेलल क्या होता है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद कनेक्टेड ऑलवेज इन पैरेलल, ठीक है। ये वो डिवाइसेस हैं जिनको हम यूज़ करते हैं करंट और पोटेंशियल डिफरेंस मापने के लिए, ठीक है। और इनको जो है आप ध्यान भी रखना। तो मिलते हैं अगले video में। मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं टिजंग स्टडी पॉइंट। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज लाइक करें और इस पेज को फॉलो करें, और यूट्यूब पर ये वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।